वेल्कम टू F3 Health & Beauty Gear मैं हूँ जोचना बॉडी स्क्रब के दौरा आप अपने शेर की गंदिकी, मत्यकोशिकाएं और तेल को हाटाते हुए अपनी त्वचा को नम और मॉस्चुराइड रख सकते हैं लेकिन बदलते वक्त के साथ सौंदर प्रसादन के उत्पादन भी बहुत महंगे होते जा रहे हैं जिने खरीदना सबके बसकी बात नहीं है लेकिन मैं आपको ऐसे बॉडी स्क्रब बताऊंगी जिने बड़ी आसानी से आप अपने घर पर बना सकते हैं कॉफी पीनी के साथ साथ आपकी तुचा के लिए भी बहुत लाबदायक है कॉफी के अंदर कैफिन की मात्रा बहुत अधिक होती है जिसमें मत्य कोशिकाओं को हटाने के भरपूर शमता होती है कॉफी बॉडी स्कब आपको बराने के लिए चाहिए एक चौथाई भाग कॉफी आधा कब चीनी एक चमच जैतुन का तेल दो चमच नागल का तेल एक चमच नमक चीनी और नमक में ये सारी चीज़े मिलाकर आप बॉडी स्कुरब तयार करिए सारी चीज़ों को अच्छी की तरह से मिलाकर नहाने से पहले आप इसे फुल पॉडी पर एपलाए करें और हलके हाथों से इसे निकालें ऐसा कम से कम हफते में आप दो पार करें ऐसा करते रहरे से आपके शरीर की जो मित्य कोशिकान है वो हट जाएगी और आपकी तचा चमच दार बन जाएगी टिप जाओ को नुकसान पहुचाती है तोचा का रंग यहरा भी पड़ सकता है दाग धबी पड़ सकते हैं बस इसी के लिए यह स्क्रब आपको तयार करना है इसक्रब तयार करने के लिए आपको चाहिए दो छोटे कप चीनी चार चमच जैथुन का तेल और दो नीबू आप ची आते वक्त हलके हाथों से इस पेस्ट को अपनी बॉड़ी पर रगड़ें और धीरे धीरे इस पेस्ट को निकालें जब आप निकालेंगे तो आप पाएंगे कि आपके बॉड़ी की जो मृत्य कोशिकाय है वो धीरे धीरे निकल रही है और आपते में कम से कम तीन बार ऐसा करें , Tip No.3 काने मिर्च और अनाव का स्क्रभ जकिए काने मिर्च और अनाव का स्क्रभ है इसके इस्तमाल करने से आप अपने च्छिरीर के अंदर स्फूर्ति और ताजगी का एहसास करते हैं इससे बनाना बहुत यह अजान है से बनाने के लिए आपको चाहिए एक कप अरार का पेस्ट, चार चमच फलकी दरदिली पिसी हुई काले मिर्च और चार चमच शहद तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लीजिए एक पेस्ट तयार करें इस पेस्ट को नहाने से कम से कम 15 मिनट पहले अपने बॉड़ी पर अपलाए करें और हलके हाथों से मसाज करें कुछ देर बाद नॉमल पाने से आप नहा लें ऐसा कम से कम हफते में 2-3 बार जरूर करें ऐसा करते रहने से आप पाएंगे कि आपके शरेट की मिर्ट कोशी काएं यानि कि मत तुचा निकल गई है आपकी तुचा चमकदार बन गई है अगर आपको हमारी टिप्स पसंद आती है तो उसे लाइक करें और शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें आपसे फिर मिलूँगे कुछ पहतरी टिप्स के साथ थैंक यू